आशाड की अश्टानिका के इस महा पर उपर हमने विशेश रिप्से प्रविशुद्धी वियान अभिकार की प्रारम्दी सुष्यार गाथाईं जैस्या के लिए दिए और उन गाथाउं का दू प्रक्रण है अगर वास्तों ने समझेकर शद्धा करने लायक और आत्म साथ करने लायक है क्यांके जो विशा उसे में स्वति पाजित हुआ है उपर अनाजी से ही जीन की सद्धा नहीं है सद्धा नहीं है ऐसलिए जीवन में शातुलता बहुँआ है कुभू प्रक्रण आजयरो पीका में तुछ काफी पस्त किया ही है लेकिन पीका का अनुशीरन करते हुए इस प्रक्रण को ज्यान में आत्म साथ करना ये हमारे पुरुशास सातारीत है और नहीं होता है वह किता हाथ ये है कि कभी भी आतुलता का अंद करने वाला पस्तो का अंद करने वाला है प्रिशक में तुच्या कहा है आट्या दिने की जीन का अगर्कत्रित्ति उसका रर्म है क्त्रित्ति की जी बड़ा काश्टा है वो तो आगे आई है लेकिन यहां तो प्रादमगु में ही अगर इस बात की शद्धा ना हो और इसका परिज्ञान ना हो तो आगे का प्रकरण तो ज्ञान में समाविष्त होई है क्योंकि यदि हम अगर्कत्रित्ति की असात पारिज पर इक करता कर्म के अवाव कोई सीकार ना कर पाएं तो फिर आत्मा अपने परिनामों का भी करता नहीं है यह बात तो असंभा हो जाए प्रिज्ञान प्रकरण ने जीव के अकर्ट्तित्ति का प्रारणु किया और उसके लिए पुदर संदर तर्फी इसी प्रकरण में रिक्रम्बध परियाये की प्रम्बध्यता दी आचाइने प्रिक्तित्ति जीव अन्य का अर करता और अन्य जीव का अर करता यह सबी हो सकता है कि जब पहली बार कि जब जीव अपने तर्थी समय कुछ नए नए क्रम से उत्पन होने वाले परिनामों की साथ तन में हो करता और कर्म यदि इन में सन्में सन्ना हो तो उसका दूसरा आर्थियव होगा कि वे दोनों न्यारी न्यारी हैं सन्में हो अर्थाद एक में हो अगर एक में नहीं है ऐसा दूसरा पहलू हम कहें इसका दिया है कि न्यारी न्यारी है और एज़ी सिदी में कर्टा कर्म की सिदी नहीं हो सकती तो कर्टा कहीं रहेगा और कर्म कहीं रहेगा कर्म का कर्टा इसको कहा जाएगा इसलिए ये आवशक है कि एज़े की द्रग्य और परियाएगा अपना अपना स्वरूप है लेकिन उनमें पेग दूशेश पर यह है कि द्रव्य और परियाय वे दोनों एक ही पदात के अंग हैं वेक ही पदात के अवयो हैं इसलिए इनमें सरवता अभिन्नक्त विन्नों होकर इनमें अभिन्नक्त भी होना चाहिए और वो होता है, और जब वो होता है, तो करता करती ही हो जाती है, असा जो द्रव्य है, वह क्रमशा नया नया जो परियाय उत्तन हुई है, उसके साथ वह द्रव्य सल में होता है, उस परियाय में वह द्रव्य व्यापक होता है, उस परियाय में वह द्रव्य रहता है, उस परि इसमें एक ना हो तो न्यारा-ईन्यारा होगा, दूसरा पैलो, इसका दूसरा पक्षिक्या होगा, एक मेक ना होगा. इतलर एठी यह जोचाहिए कि दर्ढ़ों और परियार, ए तो न्यारी-न्यारी दो चीज़ें हैं. पर एक नहारी दो चीज़े नहीं पर एक पदाज के न्यारी न्यारे दो अहयो big है heck ऑर दौनोंका स्वरूप न्यारा न्यारा उन्हें परजी दौनों एक नेग है और वोना में एक पदाज के सब नहीं दो तो गमन को ये पदास्गा नहीं कह सकते। इसलिए और बड़ी सुंदर सासी आचारी ने सिद्धी की है इसमें और बात भी लगती रसी भी है। लेकिन बहुत गंबीर सक्थे इसमें आचारी अंवर्चंद्र के बचन में मरे हुए है। कैसे से दिखिया जाए नहीं। कि प्रसंतो जीव क्रमबद ऐसे अपने परिणामों के उत्पन होता हुआ कि जीव ही है अजीव नहीं। क्योंकि जीव पहली बात यह है। सबसे पहली बात यह है। तो सबसे पहले इस पर विश्वास होना चाहिए। सबसे पहले इसका पश्ट और निर्मल ग्यान होना चाहिए। कि जीव प्रम्बव से ऐसे अपने परिणामों से उत्पन भूता हुआ जीव ही है। तो यह जीव ही जानते हैं। जीव से तरह जीव ही रहता है। कि तुम नहीं जानते इतली हमने यह बोला है। अगर तुम जानते होते तो हमको यह कहने के आउशकता थी। नहीं थी। लेकिन वो जीव कब रह सकता है। कि एक तो ये, कि जू परिणाम एक के बाद एक ग्रमशह होता है। कि परिणाम का स्वरू की यह है। कि वो सारे के सारे अनलिस्तिक विष्य में होने वाले जो परिणाम हैं, वे एक साथ एक समय में नहीं होते हैं। होते हैं, वो सारे हो जाएंगे तुब बादी क्या रहेगा काड़ी। द्रभी तो निश्की हो जाएगा। इसे एक के पाद एक होने वाले जिस परिणाम को हो वो द्रभी प्राप्त होता है, तो उस परिणाम के साथ परियाय के साथ वो द्रभी तन में हो जाता है। उन सब के साथ तन में नहीं है अजी। उन्सों के गेतो आगे होने वाले हैं। आगे होने वाले हैं यह बात आज ही निश्चित है आज ही नहीं बल्कि अनाजिकार से निश्चित है और वो किस्ता होने वाले हैं कि एक के बाद ये होने वाले तो एक के बाद ये होने वाले उस परिनाम के साथ उस परिया के साथ द्रग सन में हो जाए तब द्रग उस परिन कर्म कहा जाता है इस प्रकार कर्ता और कर्म की सिध्धी एक ही पदाथ में होती है इस तरह एक पदाथ ने कर्ता कर्म की सिध्धी करके आचायर ने पारत पर एक कर्सितुगा निशेद कर दिया जीव वो अजीव का आ करता है और जीव जीव का आ करता है क्योंकि जिस तरह जीव के परिणाम क्रंबद क्रंश एक के बाद एक बद्द क्रंश से होते हैं और उस होते हुए परिणाम के साथ तन में होता है उसी तरह अजीव ही अपने उस क्रमशर क्रमबद्ध हने वाले परिनाम के साथ तल में होता है इस तरह अजीव अपने अजीव परिनाम का करता और जीव अपने जीव परिनाम का करता वो परिनाम भी जीव ही है, वो परिनाम जीव से न्यारा नहीं, वो परिनाम जीव बोलना, तब अन्यता होगी, अगर ये कहोगे ये तो परियाई है और ये दर्द है, ये तो न्यारे न्यारे है, तो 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 करता करन की सिद्धी नहीं होगी, पर वो परिनाम जीव ही है, अन अजीव कहां नहीं होतने, कहां कहां नहीं है बलकि वो जीव का परणाम होने से जीव ही है अज इसी प्रकार अजीव भी पने परणपध्य अपने परणामों के उतभण होता हुआ, जीव नहीं ज़िए बात समझ में आजा है तो निरंत पतिशन अग्यान में उठने वाले जो इकल्प हैं करता करन के अत्वा कारणकारिय के दो बदार्थों में अत्वा निमित नें इसी संबंध में जी जहां वदन है तो भी करता करन का इस दूसर रूप हुदा ज़िए निमित पर उसका जोग हो ज़िए निमित सचमच है कि जिसका अतास कुछ भी करने वाला नहीं होता है उपादान में तब निमित पर यदि उसका भीतर से वजन हो, कथल में नहीं, कथल में तो वजन आ जाता है, जो निमित की बात की जाए, तो कथल में बले वजन आ जाए, लेकिन भीतर उसकी शद्धा में और उसके ज्यान में निमित पर वजन नहीं होना चाहिए कभी भी, अगर निमित पर वजन आ जाए तो पिर्फू इसने निमित निमित सम्मंद से इंकार करके उन दो पजात्वों के बीच में करता करन भाव उत्रितार किया और ही महाध्यान और मिस्यारशन तो वो अजीर ही है जीर नहीं क्योंकि जैसे कंकन आदी परियनामों से उस्पन होने वाले हैसे स्वर्ण का कंकन आदी परियनामों के साथ साथ ताधास में है कंकन आदी परियान, कुंडल आदी परियान कोई भी परिया है, सुरन की जो हुती है, तो उसमें हर जगे सोना पूरी तरह ज्यापत है, अठाद इस परियाये से वह द्रव ये न्यारा नहीं है, बलकि इस परियाये में वह द्रव पूरी तरह ज्यापत है, कंकन में किसी में सो कंकर की परिया इस सौने में कि जगे नहीं है? और सौने की परिया इस कंकर में कि जगे नहीं है? कि जब ऐसी मुझता है, तो परिये दोनों एक ही हैं, एक में कहें हैं हासाथ, एक ही हैं. और हम उस कंकन को कंकन के नाम से न पुकार कर क्या सोने के नाम से नहीं पुकारते हैं। कि दिरोग पूछा जाया है कि आपके पास कितना सोना है। तो कि मेरे पास एक तोले के सोना है। तो क्या है। ये पास तोले के भार है। सोने के कड़े हैं, और यह है और वो सोने की परियाए है सोने थे बेएको नहीं नहीं है हर परिया सोना है उसकी, छोन की, उसी प्रकार सर्व द्रविन का अपने परिनामों के साथ सादात में है, उसी प्रकार जितने भी अनंद पदाख हैं, उनका अपने परिनामों के साथ सादात में है, सादात में अर्थाथ, ये परिनाम उसकी आत्मा ही है, जो अचेतन है, जयते पुद्गल है, उसका जो स्पर्शत गंदवर्ण है, और उस्पर्शत गंदवर्ण की प्रफिसमें हने वाली, काली पिली, नीली आदी, खस्ती मिठी आदी, हलकी भारी आदी, त्यादी जो परियाएं हैं, उन परियाएं के साथ वहा पुद्गल तब् एक में एक है, कौन है हलका, कौन है भारी, कौन है तिला, तो क्या बोलेंगे, तो चीली परियाएं हैं, तो ये परियाएं का भी स्वामी तो होगा, परियाएं का भी करता तो होगा, तो उसका नाम तो बताओ, क्यों उसके नाम के बिना हैं, तो ये परियाएं मिरेगी नही इसके का जीव अपने परिणामों से उत्वन होता है कैसे परिणामों से? कि जो पहली फंक्ती में बताया वो बहुत कंभी फंक्ती है, उसे नहीं भूलना है हाँ, उसके रहसे सागर जेते हैं पहली फंक्ती के इसके का जीव अपने परिणामों से उत्वन होता है, कौन से परिणाम उसे? इसलिए ये तो असत हैं, लेकिन उनी असत में से सती समय क्रम से सत होता है, परिनाम, और जो परिनाम सत होता है, तो उसी के साथ वो द्रव्य व्यात होता है, उसी के साथ वो द्रव्य तन में होता है, तन में होता है मैंन बयर अपने परिनाम से उत्पन होता है, उसे द्रव्य तो एदी हुत्पन हो लॡना न कहा जाए तो इसका आर्भ धिय 해 है कि हम उसे उसके परि Luigi कराहिके, मैंने हाम उसमें जगह रखना चाहते हैं, मैंने हमारे भी तो पर शल्ले है presenters कि इसका परिणाम है उसके परिणाम साथ हम उसे परिणां कह общ M everyday होती है फिरा हुस्पन तो परियाय होती है, द्रवे थोड़ हुस्पन होता है, एक बड़ी भारी बैस का विशा है तो यत्य भी परियाय उस्पन होती है, पर उस परियाय से वह द्रव के नियारा नहीं है बैके उस परियाय के साथ वह द्रव एक में है, यह दिकी द्रव परियाय का स्वरूप समाप्त नहीं हो जाता, नहीं होने पर भी नहीं होते हुए ही यह दोनों एक में हो जाते हैं, इसलिए यह का जाता है कि वो द्रव ही अपने परिणाम से उत्पन हुआ है, वो द्रव ही और द्रवी की परिवश है कि जो अनार्यंत है और जो कभी उत्पन नहीं होता हुए कभी नश्ट नहीं होता है यहां आचानी क्या सिध़ करना बहुत गंभीर बास सिध़् करना चाहते हैं यॉदि तो नहीं मानते हो तो द्रव्ए अपने परिणाम दे उत्पन हुआ अठादुर परिणाम और दिवे एक हैं, यह अगर नहीं मानते हो, तो करता कर्म की सिद्धी नहीं होगी, और तब आत्मा की परिणाम का करता कोई अचेतन हुजाएगा, और अचेतन का करता आत्मा का आत्मा हुजाएगा, इसलिए यह बात इकार करो, बली यह गरवार नहीं यहाँ तो यह निश्च्र नहीं का विश्द 예요 लेकुन लिंद समय हम परम्निश्द यहीं की बात करेंगे उसе नंहीं टोटी बी चला जाएगा यहाँ इन दिश्च्र से कह रहे हैं आपने पर Mina का कर्ता, व्याप्त अपने पर Aham aangya और अपने परिणाम के साथ तनमय है, इसलिए वह है अन्य के साथ तनमय नहीं हो सकता, नहीं हो सकता तो वह अन्य का करता भी नहीं हो तो इस प्रकार जीव अपने परिणामयों से उच्पन होता है, तो साब उसका अजीव के साथ कारी कारण भाव सिद्ध नहीं होता, कारी का जीव है तो अपने परिणाम के साथ एक में वर्तन करने से फुर्षत नहीं है, तो अजीव में कब चला जाएगा और अजीव के परिणाम करता कब हो जाएगा। मेरा एक काम हे और ओ आपको करना तो यह कहता है इए ने ने थे भी फुर्चत नहीं है यहाँ जब जीन को यह कहां जाता है तुछी क्या बात है तुम्हारा काम को तुम करते ही हो लेकिन ये दुनिया भी जोई तुम से समचदार हो तो तुम्मारे समझे अगर ये दूसरे का भी काम करें, क्रूसरे का ओपकार करें, दूसरे की दया करें, तो क्या दिक्कत है इसमें, तो जीव कहता है और मुझे तो मरने की भुर्चप अपने काम से इसलिए जीवकाजीव के साथ कारेकारण भाव सिद्ध नहीं होता अब जेशु देते हैं आचारी सर्व क्योंकि सार्वे दर्वे का अन्ने दर्वे के साथ उत्पादे उत्पाद भाव का भाव है तो सारे ही दर्वे ऐसे हैं कि उनका अपनी परियाए के साथ तो अपने दर्वे का उत्पादे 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 भाव है उत्पादे मने परियाए उत्पादे मने दर्वे लेकिन दो पजाठों में परत्पर ये उस्पादि उस्पादि भाव नहीं होता, सिद्ध भी नहीं होता और एभी नहीं होता उसके सिद्ध नहीं होने पर अजीव के जीव का कर्म तो सिद्ध नहीं होता जब उसकर जब ये बात सिदनी होती तो फिर जो अजीव का परिणाम है तो जीव का कर्म है अजीव करता है तो ये निरंतर अज्ञानी को क्या लगता है कि वह जिन पदासों का सयोग होता है असमय नहीं हो तो भी उनके साथ अपने संबंध का निश्चे करता हुआ अपने संबंध का विश्वात करता हुआ ये मानता है कि मैं था तो ये काम हुआ इसकास क्या हुआ, ये काम मैंने ही किया है, मैं न होता तो ये न होता, इसकास ये हुआ कि ये है उसे व्याक्त हुए, तो व्याक्त हुए बिनार काम नहीं होता, एक पदास दूसरे पदास का सपर्श भी न करे और उसमें काम हो जाया है तो ये तो कभी संभव नहीं है, अप प्रकार जीव का अजीव के साथ और अजीव का जीव के साथ तादास में न होने के कारण उनमें करता कर्म भाव शिद्ध नहीं होता ये तो हुआ अब इस प्रकार में भी जिज़ादा दिकत आती है वो आती है आचारे ने जो कहा कि वो क्रम नियमि क्रम बद्ध ऐसे अपने परिणामों से उत्पन होता हुआ जीव ही है मैं जीव के जो परिणाम है ये एड से बार एड तो होते हैं लेकिन वे बद्ध करम से होते हैं अर्था से जो जिस समय होना होता है वही होता है इसमें लिखकर सबको लगती है, इसमें तो हम बिलकुर निहत थे, एक दम बिलकुर, तहाए जैसे हो गए, हमारी जैसे कोई ताकत ही नहीं है, ऐसा सिब्द हो गए है. कर्था सर्म की अनयर्पेच्छ रया, सिद्धी होने से जीव के अजीव का कर्फित्र रिख्ष्द नहीं होता जीव के अजीव का करते तो सिद्ध नहीं होता है, इसलिए जीव आपने परिनाम में तन्मे होका है, अपने परिनाम काही करता है, और अपने परिनाम में तन्मे होने के कारण, नहीं जो परिनाम अपने क्रम से आता है, तो जीव उसमें तन्मे हो जाता है, तो जीव को अवक तो पर किसी दूसरे के साथ तनमय हो सके और तनमय होई बिना करता करने की सिद्धी नहीं होती है। इस प्रकार परसपर करते तो सिद्ध नहीं होता, अर्था जीव करता सिद्ध होता है। जीव को हरता सिदिकिया ना, है तो सभी हरता परसपर, लेकिन जीव को हरता इसलिए इस दिकिया, जीव अपने आग को करता मानता है, तो मैं क्या नहीं कर सकता, ऐसा जीव का अभीमान होता है, और उसमें भी मुख्य भूप से ये जो एक के बाद होने वादे परिनाम वे अपने नियत क्रम में होते हैं, ये बात जीव को ज्ञान में स्विक्रत ही नहीं होती, चोब इसमें जीव को ऐसा लगता है कि मेरी तो सारी शक्ती और मेरा साला पुर्शात समात हो गया, बेकार हो कि क्रमबद उत्वन होते हुए अपने परिनाम से जीव उत्वन होता है, ये कहा है नहीं? तो पहले परिनाम का सोग हम देखें, कि जो परिनाम है, असाद परियाई है, उसको उर्दू प्रचे कहते हैं, और जो गुन है, उसको तीर्यक प्रचे कहते हैं, तो तीर्यक लेकिन जो परियाएं हैं अनाधिकाल से अनंत भविश्य में होने वाली जो अनंत अनंत परियाएं हैं वे सारी की सारी एक समय में एक साथ नहीं होती बलके वे करम से होती हैं ये एक के बाद एक होती है तो जब पदाच में परियाए का एक ऐसा उर्धू करम है जहां से ये रसमझे की है बाद तो परियाए को उर्धू प्रचे का वो ये बहुत गंधीर है बाद बना परियाए एक के बाद एक होती है एक के बाद एक होती है असात वर्तमान में तो केवल वर्तमान परियाय हो रही है लेकिन आगे की परियाय नहीं हो रही तो भी उसे जो होना है तो एक के बाद एक होना है और ये बात आज ही निश्चित है आज ही निश्चित क्या है अना दिकाल से? निश्चित जब ये बात निश्चित है कि उसे एक के बाद एक होना है, अथाथ आप परियाएं का गुणों की तरह ऐसा कोई जथा नहीं है, कि उन में से कोई भी परियाय उचत कर किसी भी समय आ जाए ऐसा भूई जथा नहीं जथा हो तब भी हो सकता है लेकिन परियाय का स्वरूत है उद्धु प्रचाय मने एक के बाद एक क्रम पूर्वक होना जब एक के बाद एक क्रम पूर्वक होती है तो जो होती है उसका एक निश्चित क्रम है या वो अक्रम से होगी चोड़ी तो आज ही निश्चित अनादिकाल से निश्चित है कि एक के बाद एक परियाए होती है एक के बाद एक जो परियाए होती है तो वो उसी समय की निश्चित होगी नहीं होगी और अगर वो उसी समय की निश्चित ना हो, तो फिर वह सत्थ नहीं कहलाईगी यह दूसरी बात, अगर वो उस समय की निश्चित नहीं मानी जाए, तो फिर वो सत्थ नहीं कहलाईगी क्योंकि उसका अपने समय पर होना यही तो उसका सत्थ है, यही तो उसका सित्व है दूसरे समय में होने वाली परियाय उसके स्थान पर हो गई तो इसकार दिये हुआ कि उस सत्थ की जगए असत्थ का जन्म हो गया और असत्थ का जन्म तो कभी होता नहीं है कोग यह सिद्धान्त है तो जो परियाय अपने समय का सत्थ है उसके स्थान पर किसी दूसरे समय की परियाय का होना वो तो असत्थ का होना है और इस तरह असत्थ के होने का सिद्धान्त अगर स्विकार कर लिया जाए तो जड़ के चेतन होने में और चेतन के जड़ होने में कोई बादा नहीं रही है इसलिए ये बात निश्यक्त करने लाएग के हेक के बाद एक क्रम से अननथ भविश्या में चले जाए हम अनन्थ भविश्या में विए उनमें Cinema भी पर जाएद़ क्रम तूटे। तूटा तो है नहीं, ये तो आजिया दिखा है चुगे, कि वो तो एक के बाद एक होना है, वो क्रम तूटना नहीं है, लेकिन यदि क्रम तूटें तो त्रमे काई नौश होता है, इसलिए क्रम कभी बंग नहीं होगा, और उस परियाय के सत रहने के लिए ये आवशक है, कि एक के बाद एक वह जो होने वाली है वही हो, और चुगे वो परियाय पड़ी हुई नहीं है, दूतरा तरगी क्या है, कि वे परियाय गुनों की तरह पड़ी हुई नहीं है, तब फिर एक के बाद जो दूसरी परियाय हुई, तो वो परियाय उसके बाद होने वाली थी, व कि जो वर्तमान में भविष्य की परियाएं असत हैं, तो वे भविष्य की परियाएं जब वर्तमान बनती हैं तो सत्रूप होती हैं, तो वो सत्रूप होई तो उसका जो समय है, उसमय यदि हो, तो वो सत्रूप होना हो सकेगी, सत्त कहलाएगी, अनिसा वो असत का जन्म होगा और ये है बात अनन्त भविश्य के लिए सुनिश्चित है जिस सुनिश्चित है तो उनका एक ऐसा नियत और व्यवसित क्रम है कि उसमें कभी फरक नहीं खड़ सकता अर्था कभी भी आगे और पीछे नहीं होता है नहीं हो सकती जैसे एक जिसे परीच्षा होने वाली है तो परीच्षा भवन में परीच्षा तो होने वाली है तीन दिन बाद और परीच्षा भवन में रॉल नंबर आज ही लगा जी गए तो यह जो रोल नमबर लगाए हैं, तो यह रोल नमबर पर बैठने वाले ही लड़के हैं, वे तो तीन दिन बाद आने वाले हैं लेकिन उनका करम आज निश्चित है या नहीं, कि कौन से रोल नमबर पर कौन से लड़के वो बैठना है निश्चित है, आगे बीचे होंगे, कि कभी हो जी नहीं सकते हैं, और उनका ये करम आज ही निश्चित है, लेकिन उनका आज होना निश्चित नहीं है, मैंने आज हो जाएं ऐसा नहीं है, करम का निश्चित है, तो तीन दिन के बाद जो समय से सत्म होंगे, तो प्रतेज गड़ी में इस समय नो बजे हैं और बारे गंटे के बाद कल सुभए के नो बजने वाले हैं ठीक है? अब देखना यह है कि उसी गड़ी को सबेरे नो बजे तक जो पहुँचना है तो उसका क्रम निश्चित है या निश्चित है? क्या निश्चित है? और हम कर दे तो? क्या हम कर दे हैं अत्वा उसे कोई अनिश्चित क्रम दिखाई दे तो उसे घड़ी कोई नहीं कहेगा तो जो कोई पूचेगा क्या टाइंग हुआ? तो नो के बजाए दस बताएगा तो कहेंगे चुना दानी है गड़ी नहीं है, इसलिए गड़ी सवेरे 12 बिनते बाद जो सवेरे के 9 बजे तक पहुचने वादी है, तो उसके प्रते के बिंदु पर कोई किसम आएगी ये निश्चित है या नहीं, और उसका बिंदु भी निश्चित है या नहीं, तो उसका बिंदु निश्चित होने प ये भी निश्चित है या नहीं, अग उसके बाद कौन सा बिंदू है ये भी निश्चित है या नहीं, और उस गड़ी की सुई को उनमें से प्रतेष बिंदू पर किसमय जाना है, ये निश्चित है या नहीं, इस कन को आज तक कोई भी बंग नहीं कर सका, बंग नहीं हुआ, इसी प्रकार परियाय का एक सुनिश्य क्रम उसका प्रतेश बिंदु है, एक एक समय का, और उस बिंदु पर जिस समय परियाय का समय आएगा, तो वो परियाय एकदम उपस्तित हो जाई, आज वो परियाय नहीं है, कैसा विज्ञान है जबर्दस, कि आज वो परियाय नहीं है अपने करम में अपने बिंदु पर अपने समय पर तुरंट उपसित हो जाएगी और दुर्ब उसमें व्यात हो जाएगा इस प्रिकार उदु प्रज्या में अठाट परियाए का विस्वरूप है एक के बाद एक क्रमशा होना तो इसमें क्रम भंग होता ही नहीं है कोई कर नहीं शकता है। इसलिए पर यह पर्दर्व में तो उसके क्रम को भंभ कर ही नहीं सकता। लेकिन दर्दे भी, चुंके उस जिस परिणाम का समय है, उसके साथ वो तनमय रहता है, पीछे के परिणाम के साथ तनमय नहीं, और आगे के परिणाम के साथ तनमय नहीं, तो उसके द्वारा भी करम भंग करने का कौन सा उतर है, तो समय नहीं है, और को करम भंग दिच्यों क जैसे किसी तो अंदा बच्चा पैदा हो गया, तो कि आगर भैक दे चंबल में? या उसे पुत्र बग पाले, अग उसके साथ पुत्र जैसा स्नें करे, तो इसी प्रकार विकारी परियाएं यदी होती है, तो दर्दे तो उसमें उसी तरह से पनमा होता है, जिन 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 विकारी परियाएं के साथ, तन में होता है, क्यों इसकी परियाए है और उसका क्रम है, बले ही अपराद है, तो अपराद है, तो अपराद को तालने का जो प्रेत्न है, वह तो बड़ा अपराद है, अपराद को तालने के प्रेत्न से कोई निरपरादी नह कुछ पहरें हो जाता बलके अपराद को स्वीकार करें इसका नाम निर्भ भादी है इसलिए उस अपरादी परिय परे नाम इसलिए सबसे पहले, सबसे पहला चरण है ये तो, कि विकार को स्वीकार किया जाए, और विकार स्वीकर तब होता है अपना, कि जब अपना द्रह इसके साथ तंड में हो, तो इसमें हो, आज फिस दूसरा प्रतन जो परम अध्यास्म का है, वो इसी से शुरू होता है, वो य नहीं नहीं है, तो फिर वो भी नहीं है, तो इस विकार के सर्वका इंकार करें, तो सर्वका इंकार करने पर वो विकार ही नहीं रहता है, तो भी तुम निर्विकार होनी की चेश्टा करोगे, तो भी ये तंड में रशन आद ही है, तारे के सारे कपू हो जाएंगे नहीं, दुख स्विकार नहीं है विकार के, इसलिए विकार को पहले स्विकार करना और इस तरह स्विकार करना फिर स्विकार के साथ द्रंगे संद में है, विकार किसको आया? विकार मुझी आया है, तुम कोई आगे है भुखार? जहां आतो गया है भुखार, किसे के भुखार नहीं है किसे के भुखार है मुझी, उस तरह भुखार के साथ उस समय तन में है, यह आदखना, विके परिनाम के साथ तन में नहीं, आगे होने वादे परिनाम के साथ तन मे और वर्तमान बनकर सत्रूप होने वाला है, और सत्रूप वही होने वाला है कि जिसका क्रम जिसका नंबर है, जिना नंबर के कैसे होगा, जिना नंबर की क्रम कैसे चलेगा, तो तो प्रचे, एक के बाद एक, एक के बाद जुसरा, दुसरे के बाद तीसरा, तुसरे के बाद इस तरह गर जो क्रम है, तो क्रम वन निश्चित हो गया है यह नहीं ? वो परिणाम आज भले ही नहीं हो, लेकिन वो परिणाम जब उद्बन होगा, अर्साथ सख्रू बन कर आएगा तो जिस परिणाम के बार उसे आना है, वही परिणाम आएगा को उससका क्रम है? जो परिणाम के साथ हमने एक तरह से गुस्ता की जी जो परिणाम अपने समय से हटने वाला नहीं है भले हो हमारा हो तो भी उस परिणाम को हटाने की जो जेश्टा है वो वत्तु जवत्था में पुद्रत में बहुत बड़ा अपराज है तो इसकास यह हुआ कि हम केमल अपने ही परिणाम काटना नहीं मानते हैं परिणे सारे ही वत्तु उनके परिणामों को हगे वत्तु और उनके परिणामों को हगे वत्तु मानते हैं इस परिकार कुद्रत को जमाती देगी कि जो बात कुद्रत को बरदाश्ट नहीं है और इसस कितनी शांटी मिलती है कि इसी दो चाषिया अपने को आगे करना है परियां पर ये बात अच्छी तरह बैड जाहिए कि जो परियाय रहें उसका दूसरा नाम उ स्वेट्र फरिचय है हार की तरह, एक के बाद दूसरा मोती दूसे के बाद दीसरा मोती इस प्रकार अपने अपने क्रम में वो मौती प्रगट होता है। जेका जाएने यह सुगोई। तो जो एक के बाद दूसरा मौती। तो वो नहीं है। कि जैसे दूसरे का नम्मल है और छटा आ जाए। ऐसा तो नहीं होता। लेकिन वह इस तरह जवस्तित हैं कि उनमें कभी भी फरक नहीं पढ़ता है, चुकि फरक पढ़ने का नाम हर का चूपना होता है, इसलिए परियाएं, हर बजाज की परियाएं रंबत्य ही होती है, ऐसा जान लेने पर परियाएं को इधर उदर करने का जो प्रचंड पचूर, बहुत उची लेकिन उसमें उस्पत्ति कुछ नहीं थे, असा उसका उस्पादन कुछ नहीं थे, मैंने क्या होता था? के परियनाम को इधर उगर करने की चेश्टा से एक भी परियनाम इधर से उदर हिलता नहीं था, और हमारा सारा पुर्षार जरत होता था, इस तो एक और दूश्री बात है, कि जब ये कहा जाता है, इसकी चच्चा बात में करेंके हैं, तो ये तो वस्तू यावस्था की आदार पर हमने क्रंवद्ध परिया ये चर्चा की, क्योंकि यान के आदार पर, केवल यान के आदार भी इसकी सिद्धी होती है, लेकिन वस्तु यवस्ता के आदार पर सिद्धी ना हो, तब तक फिरो वस्तु यवस्ता ही नहीं होगी, क्रमबद परियाय तो वस्तु यवस्ता है, इसलिए पहले वस्तु यवस्ता के आदार पर हम ये सिद्ध करेंगे, सच्छुच परियाय क्रम बग्द ही होती है और इदर इदर आज तक हुई नहीं और कभी दो नहीं सके ये वस्तु देवर्था क्या दार पर हुआ इसका की चर्चा अपन ने कल कीजी अब ज्यान क्या दार पर अपन इसकी चर्चा कहें इसकी पहलू है इसके तुझी बहुत अच्छे हैं और जिन पर ये अच्छी तरह सिद्ध होती है फिर क्या खल है इसका अपने जीवन में इसकी पैसा है जैने दो